हेलो जय हिंद दोस्तों, आज हम H P S S C T G T arts का previous year question paper discuss करने जा रहे हैं। आज हमने इसका हिस्ट्री का पोर्शन लिया हुआ है जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। इसका 113 नंबर क्वेश्चन है, ऋग्वेद में निहित है ईश्वर के समान में ऋचाएं किए जाने हेतु यज्ञ, लोगों के द्वारा अपनाने के हेतु रीति रिवाज या वैदिक काल का इतिहास। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ईश्वर के सम्मान में ऋचाएं। अगर दोस्तों हम ऋग्वेद की बात करें तो ऋग्वेद में 10 मंडल, 1028 मंत्र व दस हजार चार सौ चौंसठ ऋचाओं का जो है वर्णन किया गया है। अगर दोस्तों हम इन ऋचाओं के अध्ययन करने वाले की वाले की बात करें तो ऋग्वेद में जो है उन्हें होत्रे कहा गया है। या एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ऋग्वेद के ज्ञाता को क्या कहा जाता है, तो दोस्तों ऋग्वेद के ज्ञाता को जो है होत्रे कहा जाता है। तो अगर हम ऋग्वेद के 10 मंडलों की बात करें तो जो दो, दो से सात के बीच के मंडल हैं उन्हें जो है प्राचीनतम मंडल के रूप में जाना जाता है। और जो है हमारा पहला और दसवां मंडल है इसे जो है सबसे अंत, अंत में जोड़ा गया है। अगर दोस्तों हम गायत्री मंत्र की बात करें तो गायत्री मंत्र की रचना जो है विश्वामित्र के द्वारा की गई थी, जिसका वर्णन जो है तीसरे मंडल में किया गया है। अगर हम दोस्तों ऋग्वेद की, ऋग्वेद काल की जो है पवित्र नदी की बात करें तो ऋग्वैदिक काल में जो है सरस्वती को जो है सबसे पवित्र नदी माना गया है। अगर हम ऋग्वेद के जो है ब्राह्मण ग्रंथों की बात करें तो इसके जो है ब्राह्मण ग्रंथ ऐतरेय तथा कोष्ठ, कोष्ठकी हैं, जो एग्जाम में जो है काफ़ी बार पूछे गए हैं। तो दोस्तों इसके बाद हमारा 114 नंबर क्वेश्चन है कि संगम युग के जो है प्रमुख देवता कौन थे? विष्णु, मुरुगन, शिव या इंद्र। तो दोस्तों इसका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा मुरुगन। इसके बाद हमारा 115 नंबर क्वेश्चन है, हैनसंग ने जो है कंबोज राज्य का वर्णन किया है, निमार के रूप में, पाऊ के रूप में, राजगिरी के रूप में या राजपुरा के रूप में। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राजपुरा के रूप में। अगर दोस्तों हम हैनसंग की बात करें तो हैनसंग एक जो है चीनी यात्री था जो जो है हर्षवर्धन के समय भारत आया था। इसने जो है छह सौ उनतीस से 645 तक जो है 15 वर्ष जो है भारत में जो है भ्रमण किया था। इसने जो है नालंदा विश्वविद्यालय में जो है 6 वर्ष तक जो है अध्ययन किया था। अगर दोस्तों हम जो है हैनसंग के द्वारा लिखी गई पुस्तक की बात करें तो हैनसंग के द्वारा जो है लिखी गई पुस्तक जो है सी यू की, सी यू की थी, जो काफ़ी बार जो है एग्जाम में पूछी गई है। दोस्तों जो है हैनसंग को जो है निम्न नामों से भी पुकारा जाता है। इसे यात्रियों का राजकुमार, शाक्य मुनि, नीति का पंडित आदि के नाम से जाना जाता है। इसके बाद दोस्तों हमारा जो है 116 नंबर क्वेश्चन है कि एक सौ नम, एक सौ सोलह नंबर क्वेश्चन है कि बौद्ध धर्म का त्रिशूल आकार का प्रतीक क्या वर्णित नहीं करता? अर्थात दोस्तों इनके कहने का अर्थ है कि बौद्ध धर्म के जो है त्रिरत्न हैं, धम्म, निर्वाण, संघ या बुद्ध। तो दोस्तों आपने जो है इसमें पढ़ा ही होगा कि जो है बौद्ध धर्म के जो है तीन रत्न थे, जो आपके बुद्ध, संघ और धम्म थे। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, निर्वाण, क्योंकि ये जो है बौद्ध धर्म के त्रि त्रिरत्न में नहीं आता है। इसके बाद दोस्तों हमारा एक सौ सतारह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मौर्यों के काल में समुद्र पतन नहीं था? ताम्रलिपि, भारू कच्छा, सुपरका या पैठन। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पैठन। इसके बाद दोस्तों हमारा 118 नंबर क्वेश्चन है, यवनिका प्रयोग की शुरुआत द्वारा भारतीय रंगमंच थिएटर के कौन जिम्मेदार हैं? अर्थात कहने का अर्थ है भारतीय थिएटर के विकास के लिए कौन जिम्मेदार हैं? कुषाण, शक, ग्रीन, ग्रीक या रोमन। तो दोस्तों इसका करेक्ट नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ग्रीक। इसके बाद दोस्तों हमारा 119 नंबर क्वेश्चन है, सांख्य दर्शन को प्रस्तुत किया गया था पतंजलि के द्वारा, कपिल के द्वारा, चरक के द्वारा या लोकायत के द्वारा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कपिल के द्वारा। इसके बाद दोस्तों हमारा 120 नंबर क्वेश्चन है कि हरिषेण लेखक हैं इलाहाबाद प्रशस्ति के, अरण प्रशस्ति के, जूनागढ़ प्रशस्ति के या मेहरौली प्रशस्ति के। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इलाहाबाद प्रशस्ति के। दोस्तों अगर हम हरिषेण की बात करें तो ये समुद्रगुप्त के एक जो है दरबारी कवि थे। इसके बाद दोस्तों हमारा 121 नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रकूट साम्राज्य के संस्थापक थे अमोघवर्ष, इंद्र तृतीय, गोविंद तृतीय या दंती दुर्ग। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दंती दुर्ग। अगर दोस्तों हम जो है राष्ट्रकूट साम्राज्य के राजाओं की राजधानी की बात करें तो उनकी राजधानी जो है मन्यखेत थी, जिसे जो है जो है काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया था कि राष्ट्रकूट के राजाओं की राजधानी कहाँ है, तो इस उनकी राजधानी जो है मन्यखेत थी, जो वर्तमान समय में जो है महाराष्ट्र में स्थित है। इसके बाद दोस्तों हमारा 122 नंबर क्वेश्चन आता है कि सुहरावर्दी संघ मुख्यतः स्थापित किया गया था उत्तर भारत में, उत्तर पूर्वी भारत में, पश्चिमी भारत में या उत्तर पश्चिमी भारत में। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उत्तर पश्चिमी भारत में। अगर दोस्तों हम सुहरावर्दी संघ के संस्थापक की बात करें तो इसकी स्थापना जो है बहारुद्दीन जाकरिया ने जो है की थी। दो दोस्तों हम अगर जो है सुहरावर्दी संघ के लिए जो है अलग से एक जो है सेपरेट वीडियो बनाएंगे कि सुहरावर्दी संघ क्या था और इसकी स्थापना जो है किस उद्देश्य के लिए की गई थी। इसके बाद दोस्तों हमारा 123 नंबर क्वेश्चन है कि जागीर व्यवस्था को पुनः किसने लागू किया था? रजिया सुल्तान ने, फिरोज शाह तुगलक ने, अलाउद्दीन खिलजी ने या गयासुद्दीन बलबन ने? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक। अगर दोस्तों हम जागीर व्यवस्था की बात करें तो जमींदारों को ही जागीर कहा जाता था। इनके अधीन जो है कई गांव होते थे और यह जो है गांव के लोगों से लगान या जो है कर वसूल करते थे और जो है राजाओं और राजा या अंग्रेज को जो है प्रदान करते थे, जिसे ही जमींदारी प्रथा या जागीरी प्रथा कहा जाता है। आपने दोस्तों हमें कमेंट करके बताना है कि भारत में जो है जमींदारी प्रथा का अंत कब हुआ था। इसके बाद दोस्तों हमारा जो है 124 नंबर क्वेश्चन है, पंद्रह में चौसा की लड़ाई में किसने हुमायूं को पराजित किया था? शेरशाह सूरी ने, बहादुर शाह ने, राणा संगा ने या इसमें से कोई नहीं? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शेरशाह सूरी। अगर दोस्तों हम जो है हुमायूं के द्वारा लड़े गए युद्धों की बात करें तो हुमायूं ने जो है चार महत्वपूर्ण युद्ध लड़े थे। एक युद्ध लड़ा था उसने 1531 में जो है देवरा के युद्ध, इसके बाद दूसरा युद्ध लड़ा था उसने पंद्रह में, जिसे जो है चौसा के युद्ध के नाम से जाना जाता है। उसके बाद जो है पंद्रह में जो है उसने जो है 1540 में जो है बिलग्राम का युद्ध लड़ा था। अगर हम दोस्तों बिलग्राम के युद्ध की बात करें तो बिलग्राम का युद्ध जो है 1540 में जो है हुमायूं और शेरशाह के बीच जो है लड़ा गया था, जिसमें जो है हुमायूं की जो है हार हुई थी, जिसके बाद हुमायूं को दिल्ली की राजगद्दी छोड़कर जो है भागना पड़ा था, जिसके बाद उसने जो है ईरान के जो है शाह दरबार में जो है शरण ली थी। उसके बाद हुमायूं ने जो है 1555 में जो है सरहिंद का युद्ध लड़ा, जिसके बाद उसने जो है दिल्ली की गद्दी को जो है पुनः प्राप्त कर लिया था। इसके बाद दोस्तों हमारा जो है एक सौ सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि 1908 में बाल गंगाधर तिलक को जो है छः वर्ष का कारावास हुआ और उन्हें भेजा गया था नैनी जेल में, येरावादा जेल में, मांडला जेल में या सिंगापुर जेल में। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मांडले में। अगर दोस्तों हम 1908 में जो है बाल गंगाधर तिलक के जो है कारावास के मुख्य कारण की बात करें तो उन्हें जो है ये छः वर्ष का कारावास जो है इसलिए दिया गया था क्योंकि बाल गंगाधर तिलक जो जो है केसरी नामक अखबार में जो है क्रांतिकारी गतिविधियों के बारे में जो है लेख लिखा करते थे। इस कारण जो है उन उन्हें जो है 1908 में जो है राज्य विद्रोह के आरोप में जो है अंग्रेजों ने गिरफ्तार कर लिया था और उन्हें जो है बर्मा की जो है मंडले जेल में भेज दिया था। इसके बाद हमारा दोस्तों जो है ज्योग्राफी का पोर्शन जो है स्टार्ट होता है। इसके लिए हम जो है अगली वीडियो जो है में जो है ज्योग्राफी का पोर्शन जो है डिस्कस करेंगे। अगर दोस्तों आपको वीडियो जो है अच्छी लगे तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और हम जो है अगर आपको इस वीडियो का जो है पीडीएफ चाहिए तो उसका जो है हम लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में जो है आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो आप जो है हमारा टेलीग्राम चैनल का ग्रुप भी जो है ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसमें आपको जो है इसका जो है पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया जाएगा। Thank you, जय हिंद।